नमस्कार मैं हुजाय श्रीनागदा और आप देख रहे हैं CBC News राजस्थान कोरोना का कहर पूरे विश्व में फैला हुआ है भारत भी कोरोना से एक तरह की जंग लड़ रहा है और इस जंग को जितने में भारत का हर नागरेक अपना योगदान दे रहा है इस जंग में सबसे बड़ी मिसाल बने हुए हैं देश की कोचिंग कैपितल कहे जाने वाली सिटी कोटा में पढ़ने वाले वो 40,000 चात्र जो अपने अपने होस्टल के कमरों में बंध है एक तरफ कोरोना के कहर के बीच हजारों लोग अपने गाम ढ़नी जाने के लिए पैदल ही निकल पड़े हैं मजबूरी में लॉकडाउन तोडने वाले ये लोग देश को खदरे में डाल रहे हैं ऐसे में देश की कोचिंग कैपिटल और राजिस्थान के कोटा में पढ़ने वाले स्टूडिंस ने बहतरी उधाहरन पेश किया है और इसी कोटा में अभी एक भी कोरोना पॉजिटिव नहीं मिला है इसमें सबसे अहम भूमिका इन छात्रों की है जो अनुशाशन के साथ अपने हॉस्टल के पीजी के कमरों में ही रह रहे हैं वहीं छात्राएं भी अपने गड़ जाने की जिद न करके यहां अनुशाशन के साथ रह रहे हैं कोरोना का एपिक सेंटर बन चुके भिलवाडा से कोटा शहर की दूरी 107 किलोमीटर से भी कम है इसके बावजूद अब भी 35 से 46,000 चात्रों ने कोरोना को हराने के लिए अपनी जिंदगी को हॉस्टल के रूम से लेकर मेस तक सिमित करके रख दिया है न्यू राजीव नगर, राजीव गांधी नगर, तलवंडी और जवाहा नगर समेथ अन्य जगा हॉस्टलों के कई कमरों में क्रॉस वेंडिलेशन भी नहीं है सूरज के किर्णे भी कमरों तक नहीं पखन सकती, इसके बावजूद छात्र अपने कमरों में ही रह जही है परिवार वाले चिंदा न करें, इसके लिए वे प्रति दिन कौन के जरिये संपर्ख में रहते हैं जिला प्रशाशन, कोचिंग संचालक और होस्टल संचालक सपोर्ट करने हैं लेकिन छात्र अपने इच्छा शक्ती से इस अनुशाशन को बना पा रहे हैं खत्रा इसलिए जाता है कि वर्ल्ड एकनॉमिक फोरम की 2017 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार कोटा विश्व के साथ सबसे अधिक गनत्म वाले शहरों में हैं मुंबई सूची में दूसरे स्थान पर था कोटा में प्रती वर्ग मीटर 12,100 लोग रहते थे मुंबई में 31,700 लोग थे इसे देखते हुए कोटा बहत समेदन शील शहर है यहां कमिनिटी संक्रमन सबसे खातक हो सकता है चातरों की कोचिंग बंध होने और लोग डाउन के बाद पूरा दिन होस्टल में ही बितता है कोटा के अधिकांश होस्टल मंत्यम वर्गे परिवारों को देखते हुए बनाये के हैं जादतर होस्टल में मनुरंजन की बहुत सिंधाय नहीं है किताबे इंटरनेट है फिलहाल इनके साथ ही है सुबह करीब 9 से 10 बज़े तक ब्रिकपस्ट खत्म होने के बाद ये बच्चे कमरों में चले जाते हैं पढ़ाई के बाद लंच करने मैस जाते हैं और फिर से अपने रूम में आकर आईसलिशन का वक्त बिताते हैं सकारात्मक नजरिया छात्र इस समय को भी पॉजिटिव रूप में ले रहे हैं वे मानते हैं कि जे इमेन और नीट की तारीक आगे बढ़ने के कारण अब इन्हें पढ़ाई के लिए अधिक समय मिलेगा CBC News राधस्तान की ये खबर आपको कैसी लगी? नीचे कमेंच करके ज़रूर बताएं अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो CBC News का चैनल सब्सक्राइब करिए पास में देख रहे हैं बेल आइकन को भी दबाईए अब आपको कैसि लगँ पर देख रहे हैं